हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। कक्षा तीन तो हिंदी में हम पाठ अठारह, उसके हम प्रश्न दो तक एक्सरसाइज पूर्ण की। अब आपका होगा व्याकरण विभाग। प्रश्न तीन, जो आपका होगा व्याकरण विभाग। तो हमारा प्रश्न तीन अ, वो देखेंगे हम विरोधार्थी, समानार्थी और वचन। तो हम आगे जाके देखें, समझें और फिर नोट में लिखेंगे, ओके? तो चलो। तो स्टूडेंट, प्रश्न तीन अ है आपका समानार्थी शब्द। तो बच्चों, आपको पहले भी मैंने बता दिया है समानार्थी शब्द किसको कहते हैं। तो जिसका समान अर्थ हो, शब्द के समान अर्थ में बताने हैं, जो मैंने आपको काव्य में, पाठ में बताती हूँ ऐसे। तो नंबर एक है चांद। तो चांद का वो सेम है, उनका शब्द समान अर्थ निकलता हो तो चंद्र। दो है सूरज। सूरज का समानार्थी है रवि। सूरज को रवि, शशि, भानु, ये सारे नाम सूरज के हैं। तीन, जगत, दुनिया, संसार। नंबर चार, काया। काया यानी शरीर, और शरीर यानी तन, और जो बोलती हो आप बॉडी। नंबर पाँच, फूल। फूल यानी पुष्प, समानार्थी उसका क्या होता है? पुष्प। अब आएगा ब। अब है आपका ब विरोधार्थी शब्द लिखिए। उसमें नंबर एक सूरज, चांद, उनका विरोधार्थी सूरज। विरोधार्थी यानी उनका हमें ऑपोजिट लिखना है, ओके? जैसे आप इंग्लिश में करते हो ऑपोजिट, बिग तो स्मॉल, अप तो डाउन, इसी तरह हिंदी में। नंबर दो धरती, तो उनका ऑपोजिट होगा आसमान। तीन कम, उनका विरोधार्थी होगा अधिक। चार नंबर नया पुराना, यहाँ पे कम यानी थोड़ा और अधिक यानी ज़्यादा, ठीक है। अब है बच्चों, एक वचन को हमें बहुवचन में लिखना है। जैसे पहले भी मैंने बताया है, वंस का मैनी, जैसे आप करते हो ना इंग्लिश में, इसी तरह सेम इस हिंदी में। तो एक वचन लिखा होगा, आपको सामने बहुवचन करना है, यानी एक चीज़ के बहुत सारे चीज़ में हमें रूपांतर करना है। जैसे कि एक नंबर में लिखा है तोता, एक के लिए तोता, और बहुत सारे तोता हो तो क्या बोलोगे? तोते। दो, छाता, एक वचन में छाता यानी एक ही छाता है, और बहुत सारे छाता करने हैं हमें तो बहुवचन करना है तो हम करेंगे छाते। नंबर तीन, दरवाज़ा।
दरवाज़ा तो होंगे दरवाजे। चार नंबर, पेंसिल, अगर आपके पास बहुत सारे हैं तो पेंसिलें, बहुवचन, जिसको आप इंग्लिश में करोगे पेंसिल्स, और वन पेंसिल है तो पेंसिल, और उनको आपको मैनी में करना है तो पेंसिल्स, तो एस लगाते हो बहुत ज़्यादा के लिए। इसी तरह पेंसिल ले। नंबर पाँच, गमला। एक गमला यानी कि आपका जो पॉट है उनको आप बोलते हो गमला, और उसको बहुत सारे गमला हो तो क्या बोलोगे? गमले। ठीक है, तो बच्चों ये सारा समझ लो। फिर लास्ट चैप्टर में आपको लिखना है, आपका पाठ पूर्ण होता है उनके पीछे प्रश्न तीन व्याकरण विभाग जो होता है वो, तो ये पूर्ण कर लो। उनके बाद नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे। ओके बच्चों, thank you.